दो साल पहले ये शेयर अस्सी रुपया का था दोस्तों, दो साल पहले अस्सी रुपया था, अब है ये तीन सौ पैंतीस रुपया। दो साल पहले अस्सी रुपया था, अब है तीन सौ पैंतीस रुपया। दो साल बाद आपको जाने वाला है दोस्तों ये सात सौ के आसपास। दो साल पहले अस्सी रुपया था, अब है तीन सौ पैंतीस रुपया। दो साल बाद सात सौ जा सकता है। चलिए हम बता दें कौन सा स्टॉक है और कौन सा ये शेयर है और किस सेक्टर का है। सबसे पहले हम आपको बता दें ये दोस्तों सेक्टर है इसका मेटल सेक्टर का है और मेटल सेक्टर में इसका है non non ferrous non ferrous metal sector का स्टॉक है। और ये एक सप्ताह में सबसे निचला स्तर एक सौ चौंतीस रुपया गया था और हाईएस्ट तीन सौ पंचानवे रुपया गया था और ये तीन सौ पैंतीस रुपया है। लेकिन ये सात सौ दो साल के अगर दो साल तक का इन्वेस्ट करते हैं तो ये सात सौ तक जा सकता है दोस्तों। चलिए हम बता दें पूरी फुल एनालिसिस इसकी। तो इसकी मार्केट कैपिटलाइजेशन है दोस्तों तीन हज़ार पाँच सौ सात करोड़, तीन हज़ार पाँच सौ सात करोड़ मार्केट कैपिटलाइजेशन इसका है। और इसकी जो है फेस वैल्यू है दस रुपया और बुक वैल्यू है इसका अस्सी रुपया बयासी पैसा और पीबी इसका चार रुपया चार पॉइंट वन फाइव परसेंट और डिविडेंड इसका जीरो पॉइंट सिक्स जीरो परसेंट। अब आप बताएं किस किस सेक्टर किस किस कंपनी के साथ ये काम करती है दोस्तों, ये भी हम आपको ज़रूर बताएंगे। सबसे पहले जान लें कि ये तीन सौ पचपन रुपये का स्टॉक है, लेकिन तीन सौ सॉरी तीन सौ पैंतीस रुपया का ये ए, कल कल का प्राइस था और अब जो है तीन सौ पैंतीस रुपया का बेस भी बनाया हुआ है दोस्तों। तो चलिए हम बता दें आपको कि आज क्या करने वाला है ये। आज ये तीन सौ चालीस रुपया के ऊपर की तरफ जा सकता है। अगर तीन सौ चालीस क्रॉस किया तो तीन सौ ये पैंतालीस भी जाएगा, पैंतालीस के बाद तीन सौ पचास, मतलब कि तीन सौ पचास तक का ये अभी टारगेट फिलहाल में तय करने वाला दोस्तों। दूसरी तरफ हम आपको बता दें कि एक साल में ये कम से कम एक साल में डबल कर दिया है पैसा और तीन साल में लगभग एक सौ बीस परसेंट का ये प्रॉफिट दिया है। दूसरी तरफ इस साल इसका अप जो लगभग एक हज़ार एक सौ उनासी करोड़ रुपया इसका सेल्स बढ़ा है, लगभग इक्यानवे परसेंट सेल्स इसका बढ़ा हुआ है। और दूसरी तरफ ये बता दें कि कौन कौन सी कंपनी इसके साथ काम करती है वो जानना बहुत ज़रूरी है। और दूसरी बात कि पचहत्तर परसेंट के आसपास इसकी इसकी जो वो प्रमोटर होल्डिंग है और डोमेस्टिक इन्वेस्टर इसमें सबसे ज़्यादा इसमें म्यूचुअल फंड के और और ये म्यूचुअल फंड और ये इंश्योरेंस सेक्टर के, सर्विस सेक्टर के जितने भी डोमेस्टिक इंस्टीट्यूशनल इन्वेस्टर हैं वो इनमें इन्वेस्ट किए हैं लगभग बाईस परसेंट से ज़्यादा और फॉरेन इंस्टीट्यूशनल इसमें लगभग ढाई परसेंट से ज़्यादा इन्वेस्ट किए हैं दोस्तों। इस दूसरी तरफ इस स्टॉक के बारे में हम इसलिए बोलते हैं कि एफआईआई और एफआईआई और एफपीआई लगातार बढ़ रहे हैं इसमें और लगातार बढ़ते हुए जान लीजिए कि किस किस सेक्टर में काम करता है। ये टाटा स्टील के साथ काम करता है, जेएसडब्ल्यू स्टील के साथ काम करता है और जिंदल स्टील जैसे, हिंडाल्को जैसे कंपनी के साथ ये काम करता है दोस्तों। जी हाँ, और ये tata_tinPlate_company_limited। Yes friend.